हेलो गाइस, मैं Kuldeep आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने study channel Adhyan way to success में, और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, पढ़ रहे होंगे। तो आज हम बात करते हैं 8 April के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो उनके उनको देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में चैलेंज कोविड नाइन्टीन प्रतियोगिता किसके द्वारा शुरू की गई? तो ये ऑप्शन है इसमें, तो ये हो जाएगा नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के द्वारा यह योजना या प्रतियोगिता शुरू की गई। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस नौसेना डॉकयार्ड ने portable multi feed oxygen man manifold design किया है? तो इसका हो जाएगा विशाखापत्तनम ने इसे किया है। अगला क्वेश्चन है, मुफ्त कोविड नाइन्टीन परीक्षण और उपचार किस योजना के तहत प्रदान किया जाएगा? तो यह है आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत यह प्रदान किया जाएगा और 50 करोड़ से अधिक व्यक्तियों, व्यक्तियों को इसमें परीक्षण करने के लिए शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट में प्रसिद्ध डकवर्थ लुईस स्टर्न यानी डीएलएस विधि निम्न में से किसने तैयार की थी? तो ये किया है टोनी लुईस ने, ये किया है option number C Tony Lewis ने। और यह कब से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में लिया गया है? यह लिया गया था 1999 से इसे लागू किया गया था। तो इस जो टोनी लुईस हैं इनका, आ, इनका निधन हो गया है 2 April 2020, यानी अभी 2 April को इनका निधन, निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है कि अंतरात्मा के अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये है 5 April को, 5 April को मनाया जाता है। 5 April 2020 को पहला अंतरात्मा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया और इसका उद्देश्य क्या था? प्रेम और विवेक के साथ शांति की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए यह किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह है 7 April, यानी कि कल ही यह मनाया गया था। 7 April, सॉरी, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 April को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 1948 में, 1948 में विश्व स्वास्थ्य संगठन का गठन हुआ था, इस वजह से इसको मनाया जाता है। पर इसको मनाना स्टार्ट किया गया है पहली बार 1950 में। तो एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का गठन कब हुआ? 1948 में, और ये पहली बार कब मनाया गया? 1950 में। चलते अगले क्वेश्चन पे कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए ने स्वास्थ्य कर्मी को परिवहन सेवाएं प्रदान करने हेतु किस कंपनी के साथ हाथ मिलाया? तो ये है ऊबर के साथ हाथ मिलाया है। तो गाइज अगला क्वेश्चन है, किस संगठन द्वारा बायोसूट विकसित किए गए? तो ये है डीआरडीओ यानी defence research and development organisation biosuit को कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए विकसित कर रहा है। अगला क्वेश्चन चलते हैं कि हाल ही में जम्मू और कश्मीर के स्थायी निवासी बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु सीमा क्या है? तो ये है पंद्रह वर्ष है। पंद्रह वर्ष गृह मंत्रालय ने जम्मू और कश्मीर के अधिवास में संशोधन करने के लिए किया गया है, जो कि वहाँ के आवासीय वर्षों की संख्या कितनी होनी चाहिए, यानी कि कोई पंद्रह वर्ष अगर वहाँ रह रहा है तो वह जम्मू कश्मीर का निवासी बन सकता है। अगला क्वेश्चन है कि कोरोना महामारी से निपटने के लिए किस संगठन ने ग्लोबल सॉलिडेरिटी का प्रस्ताव अपनाया है? तो यह है संयुक्त राष्ट्र महासभा, यानी कि यूएनजीए ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए ग्लोबल सॉलिडेरिटी नाम के संकल्प को अपनाया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री और सांसदों के वेतन में कितने प्रतिशत की कटौती करने की घोषणा की है? तो ये है तीस परसेंट, तीस प्रतिशत की कटौती इन सब के वेतन से की जाएगी, जिससे भारत सरकार को लगभग सात हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए की बचत होगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि रवीश कुमार की जगह किसे विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? तो रवीश कुमार की जगह हाल ही में अनुराग श्रीवास्तव को नया प्रवक्ता नियुक्त किया गया है और रवीश कुमार को क्रोएशिया का राजदूत बनाया जा सकता है, ऐसी न्यूज़ है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में किस देश में एक बाघिन नदिया में कोरोना नादिया सॉरी नादिया में कोरोना वायरस संक्रमण की पुष्टि होने के बाद केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ने देश भर के चिड़ियाघरों के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। तो ये है अमेरिका। जी हाँ, ये बहुत ही एक चौंका देने वाली बात है कि अभी तक चल रहा था कि कोविड नाइन्टीन जो है वो जानवरों में सर्वाइव नहीं करता है, लेकिन अमेरिका में एक बाघिन है जो कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाई गई है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन के लड़ने के लिए लाइफलाइन उड़ान किस देश में शुरू की गई? तो लाइफलाइन उड़ान शुरू की गई भारत में। हाल ही में भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने, जो भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए ज़रूरी देश भर में उपकरणों और दवाओं के परिवहन के लिए इस उड़ान को शुरू किया गया है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है लाइफलाइन उड़ान। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में किसने रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट को लेकर गाइडलाइन जारी की है? तो ये हो जाएगा केंद्र सरकार ने जारी किया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट को लेकर एक गाइडलाइन जारी की है। आईसीएमआर के प्रतिनिधि ने बताया कि 8 अप्रैल तक भारत में रैपिड डायग्नोस्टिक किट आ जाएगी, जिससे केवल 5 मिनट में ही corona positive, corona positive case की जानकारी मिल जाएगी। यानी कि जो किट है रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट, यह सिर्फ 5 मिनट में कोरोना की जांच कर देगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि किस फिल्म इंडस्ट्री के प्रसिद्ध कॉमेडियन बुलेट प्रकाश का हाल ही में निधन हो गया? तो बुलेट प्रकाश ये एक थे कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री के, कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री से के थे ये, और ये चवालीस वर्ष के थे, चवालीस वर्ष के इनका भी निधन हो गया। और बुलेट प्रकाश ने लगभग इन्होंने करीब तीन सौ से अधिक फिल्मों में काम किया है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में किस देश ने बीसीजी टीकाकरण के कारण कोविड नाइन्टीन के प्रभाव कम होने का दावा किया है? तो यह दावा किया है अमेरिका ने। चलते अगले क्वेश्चन पे कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग और किसने संयुक्त रूप से कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए रसायन मुक्त चांदी आधारित कीटाणुनाशक विकसित किया है? तो ये है जैव प्रौद्योगिकी विभाग और प्रौद्योगिकी विभाग ने हाल ही में संयुक्त रूप से कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए यह कि विकसित किया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि भारत रेलवे ने देश में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के बीच किस नाम से काफ़ी सस्ता वेंटिलेटर तैयार किया है? तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। तो ये है जीवन। जीवन नाम के वेंटिलेटर को भारतीय रेलवे ने तैयार किया है। कहाँ? Kapurthala railway coach factory, Kapurthala railway coach factory ने विकसित किया है। और रिपोर्ट के अनुसार अगर देखा जाए तो भारत में अधिकतम जो संख्या है वेंटिलेटर की वह है सत्तावन हज़ार, सत्तावन हज़ार है। लेकिन जिस हिसाब से कोरोना फैल रहा है भारत को लगभग चाहिए होंगे एक से दो लाख के बीच में, तो इसलिए यह जीवन वेंटिलेटर तैयार किया है भारतीय रेलवे ने। और यह सबसे कम कीमत का होगा। लगभग कितनी कीमत का होगा? जिसकी कीमत होगी मात्र दस हज़ार रुपये होगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि कैबिनेट ने कोरोना वायरस संक्रमण के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कितने साल के लिए सांसद निधि को स्थगित करने का निर्णय लिया है? तो ये है दो साल के लिए निर्णय लिया है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि सर्वसम्मति से लिया गया निर्णय के बाद सांसद निधि की तकरीबन पूरी रकम, वही सात हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए संचित निधि में जमा होगी। और हर साल सांसद निधि में हर साल दिया जाता है हर एक सांसद को पाँच करोड़ रुपए, तो अब से वो नहीं दिया जाएगा और यह चला जाएगा सीधा राहत कोष में। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन में कि किस देश के प्रधानमंत्री ने कोविड नाइन्टीन पर लगाम लगाने के लिए कई क्षेत्रों में आपातकाल लागू कर दिया है? तो ये है जापान ने अपने देश के कई क्षेत्रों में आपातकाल लागू कर दिया है।
और जापान, और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, जापान के प्रधानमंत्री कौन है? शिंजो अबे। और इन्होंने घोषणा कब की? 7 अप्रैल को इन्होंने घोषणा की। और यह लागू कब से होगा? 8 अप्रैल से, यानी कि आज से यह लागू हो गया है। और किन इलाकों में लगेगा देखा जाए तो जापान की राजधानी, जापान की राजधानी टोक्यो में, और उसके साथ साथ ओसाका और अन्य 5 प्रांत हैं कनागावा, सैतामा, चिबा, ओसाका और होगो और फुकुओका में लगाया जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन में कि कोविड नाइन्टीन के 1000 से ज़्यादा मरीज वाला पहला राज्य कौन सा है? तो ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कोरोना पॉजिटिव की संख्या 1000 से ऊपर बढ़ चुकी है और देश में कोरोना की जो संख्या है वह 5000 क्रॉस कर चुकी है। और महाराष्ट्र में अगर देखा जाए तो यहाँ पे बावन से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन में कि कोरोना वायरस की वजह से किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री महमूद जिब्रिल का निधन हो गया? तो ये थे लीबिया के पूर्व प्रधानमंत्री थे, लीबिया के पूर्व प्रधानमंत्री थे जिनका अड़सठ वर्ष की उम्र में कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन में कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस वर्ष को नर्सों और एएनएम को समर-, समर्पित किया है? टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो ये है वर्ष 2020 को। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो यह है 7 अप्रैल को। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए केंद्र शासित प्रदेश या राज्य सरकार ने फाइव टी प्लान बनाया है। तो ये फाइव टी प्लान बनाया है दिल्ली ने। अब ये फाइव टी प्लान है क्या? इसमें जांच से लेकर इलाज, कोरोना संक्रमित से मिले लोगों की ट्रेस करने की निगरानी तक शामिल है, यानी कि इलाज भी होगा, उनको ट्रेस करना होगा, ये सब उसमें रखा गया है। और 1 लाख लोगों की रैपिड जांच की यह योजना है। और दिल्ली सरकार क्या करना चाह रही है कि 30,000 अगर संक्रमित लोग होते हैं, अगर 30,000 लोग भी संक्रमित हो जाते हैं तो वह इनका इलाज कर सकती है अपने इस प्लान के द्वारा। तो फाइव टी का मतलब क्या है? पहला टी क्या है? कोरोना के बड़े पैमाने पर टेस्ट, यानी एक टी हुआ टेस्ट। फिर दूसरा टी है कोरोना की संक्रमितों की ट्रेसिंग, फिर है कोरोना पीड़ितों का ट्रीटमेंट, फिर है कोरोना के खिलाफ टीम वर्क, और फिर है ट्रैकिंग एंड मॉनिटरिंग, यानी कि ये फाइव टी, ये हो गया फाइव टी प्लान। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि 27 नंबर, डोपिंग की वजह से किन दो देशों के तमाम वेटलिफ्टरों पर टोक्यो ओलंपिक 2021 में बैन लगा दिया गया? तो ये है थाईलैंड और मलेशिया, ऑप्शन ए थाईलैंड और मलेशिया।
चलते हैं अगले क्वेश्चन में। <clears throat> NASSCOM के नए चेयरपर्सन यानी 2020-21 के लिए कौन बने हैं नैसकॉम के? तो ये हैं यू बी प्रवीण राव। यानी कि और ये नैसकॉम क्या है? National association of software and services company. यह है इन्फोसिस के यूबी प्रवीण राव, यह इन्फोसिस के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और हाँ, नैसकॉम का मुख्यालय कहाँ पर है? यह है न्यू दिल्ली में है। और इसकी स्थापना कब हुई? 1 मार्च 1988 को। चलते अगले क्वेश्चन पे कि प्रख्यात संगीतकार एम के अर्जुन, प्रख्यात संगीतकार एम के अर्जुन का निधन 6 अप्रैल 2020 को हो गया। वे किस राज्य के थे? तो ऑप्शन नंबर सी केरल राज्य के। और वह चौरासी वर्ष के थे, चौरासी वर्ष थे। उन्होंने उन्हें मलयालम सिनेमा के सदाबहार धुनें बनाने के लिए अर्जुन मास्टर के रूप में जाना जाता था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि नासा ने वर्ष 2024 तक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहला मानव शिविर स्थापित करने का निर्णय लिया है, उसका नाम बताएं। तो ये ये क्वेश्चन आप लोग बताएंगे और जल, जल्द इसको कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि क्या क्वेश्चन है जल्दी से जल्दी। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो आप लोग मुझे बताएं। और इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys.